कथावाचक Devkinandan Thakur ने कहा कि राम मंदिर का निर्माण हो चुका है और 18 से 25 फरवरी तक कृष्ण जन्मभूमि मुक्ति के लिए बड़ा आयोजन करने जा रहे हैं। 25 फरवरी को सनातन संत संसद का आयोजन होगा, जिसमें सभी महामंडलेश्वर आएंगे। अयोध्या की तरह मथुरा में Shri Krishna के भव्य मंदिर बनाने का आह्वान होगा।
Devkinandan जी, जिस तरीके से आपने कृष्ण जन्मभूमि का मुद्दा उठाया है, किस तरीके से देख रहे हैं, कितना लंबा इंतजार अब करना पड़ेगा, क्योंकि अयोध्या के लिए 500 वर्ष का इंतजार।
नहीं, मथुरा के लिए भी तो वही उतना ही बड़ा इंतजार रहा है। ऐसा नहीं है कि मथुरा के लिए बड़ा इंतजार नहीं रहा है, मथुरा के लिए भी वही बड़ा इंतजार रहा है, लेकिन वो लड़ाई लंबी रही है। और हम अभी भी ये चाहते हैं कि भाईचारा निभाएं, जैसे योगी जी ने कहा है कि तीन जगह दे दो, तो तीन जगह वो उनको हमको देनी चाहिए और मथुरा में भव्य मंदिर का निर्माण होना चाहिए, हम मानते हैं।
जी, मामला कोर्ट में है, तो क्या लगता है कि आ, कितना लंबा इंतजार होगा और कब तक ये पूरी हो जाएगी मांग आपकी?
देखिए, मैं एक बात बताऊं, कोर्ट अगर डे बाय डे सुनवाई करेंगे तो हमको नहीं लगता दो साल से ज्यादा लगेंगे। दूसरी बात, जो लोग राम मंदिर के बनने पर संत महात्माओं को भी टारगेट कर रहे हैं, कथाकारों को भी टारगेट कर रहे हैं, जो कह रहे हैं कि ये बीजेपी के प्रवक्ता हैं, मैं उनको बता दूं कि बीजेपी ने राम मंदिर दिया है हम सनातनियों को, इसलिए हम उनको कह रहे हैं कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया। मैं आठ दिन यहीं हूं दिल्ली में और सारे राजनीतिक पार्टियां यहीं हैं दिल्ली में। मैं सबको मौका दे रहा हूं, वो आए, वो बताएं कि कृष्ण मंदिर में, काशी विश्वनाथ के मंदिर के निर्माण में वो हमारी क्या सहायता करेंगे, तो फिर हम उनके प्रवक्ता बन जाएंगे। धन्यवाद।
ठाकुर जी, 18 तारीख से जो कार्यक्रम शुरू होने वाला है उसमें क्या कुछ रहेगा, उसकी थोड़ी सी एक आप मुझे भूमिका बता दें।
देखिए, 18 तारीख से भागवत कथा होगी, कृष्ण भूमि से हम भागवत कथा लाके आएंगे। भागवत महापुराण हम लोग मथुरा से लाएंगे उसी दिन कृष्ण जन्मभूमि से, और यहाँ आके 18 तारीख से कथा प्रारंभ करेंगे। और उसके बाद में 25 तारीख को, 25 फरवरी को सनातन संत संसद होगी, जिसमें कृष्ण भूमि का मंदिर कैसे बने, सनातन परंपरा कैसे बचे, हमारी बहन बेटियां कैसे सुरक्षित हों, और ये जो अश्लीलता हमारे परिवारों में वेब सीरीज के माध्यम से घुसेड़ी जा रही है उस पर कैसे कंट्रोल किया जाए, इन सब विषयों पर हम लोग 25 तारीख को चर्चा करेंगे।
बस एक आखिरी सवाल है, गृह मंत्री ने कहा है कि लोकसभा चुनाव से पहले सीएए लागू हो जाएगा।
देश के हित में जो भी कानून हो, देश के हित में वो सारे कानून बनने चाहिए, और जो किसी एक वर्ग को पुष्ट करते हो ऐसे कानूनों को हटा देना चाहिए।
तो आपने देखा, ये थे हमारे साथ बात करने के लिए ठाकुर देवकी नंदन जी, जिनका कहना है कि 18 तारीख से एक संत समागम कार्यक्रम होने जा रहा है और उन्हें पूरी उम्मीद है कि जल्द ही मथुरा में भी जो वो मांग कर रहे हैं वो पूरी होगी। कैमरा पर्सन चंदन के साथ रचना, News18 दिल्ली।